बॉर्निंग आज हम ड्रेपण नेल ड्यॉपसिस आल॥ का के बारे में अध्यान करेंगे अधिय पर द्रेपण ड्यॉपसिस की ट्रेपर ड्यॉपसिस की सिस्टेमटिक पॉजिशन हम देखे है क्राश इसका टेक्सгляд लिए अकॉनिक पॉचिंशन देखें तो इसका डिविजन है कलरोफाइटा रास एक कलरोफ़ाइटी और द्रेपर निल धोपसिस कले दो फोरा की लाइफ साइकल के तरह ही इसकी लाइफ साइकल भी उसी तरह से घू दिया है और इसमें आईसो मॉर्फिक अल्टरनेशन अब जनरेशन कलेडो फुरा के समाहन ही पाई जाती है अथाथ इसका थेलस दो प्रकार का होता है हैप्लेड और डिप्लेड लेकिन दोनों थेलस मॉर्फो लोजिकली एकदम सिमिलर होता है इसलिए इस प्रकार के लाइप साइकल को आईसो मॉर्फिक लाइप साइकल कहता है लेकिन जेनेटिकली और फीजेलोजिकली ये थेलस अलग अलग होता है जेनेटिकली मिन्स अगर थेलस है प्लेड है तो इसमें क्रोमोसोम्स का नंबर है प्लेड होगा और डिप्लेड है तो इसमें क्रोमोसोम्स के दो सेट पाई जाता है तो आज हम इसमें सिस्टेमेटिक पॉजिशन थैलस और सेल स्ट्रिक्चर के बारे में इसका अध्यन करेंगे रेपर नेल डियॉप्सिस कहां पाई जाता है इसका प्राप्तिस्तानी क्या है तो अस्मित और क्लाइवर नाइंटिन ट्वंटिन ने रिपोर्टेड किया ड्रेपर नेल डियॉप्सिस एल्पीनिस प्रॉंग दा हंटिंग्टन लेक कैलिफोर्निया दूसरी स्पीशिज है ड्रेपर नेल डियॉप्सिस इंडिका जो कि इंडिया में पाई जाती है और कि अधाय भारदवाज ने 1933 में रिपोर्टेड किती हैं दौन ही स्पीशिज यानि एल्पीनिस ड्रेपर नेल डियॉप्सिस एल्पीनिस और ड्रेपर नेल डियॉप्सिस इंडिका दौन रुप से फ्रेश वाटर में पाई जाती है और दूसरे जो एक्वेटिक प्लान से उसके उपर ग्रो करता है जो एक्विटिक प्लांस शेइलो वाधर जो कि पॉरन्स और लै्ट्स में पाई जाते हैं उन्स पर ये ग्रोफरता है कि ड्रेपन एल्ले उप्सेस के थेलस की हम बात करें तो इसका थेलस मेक्रोस्कोफिक होताह्य हमलग ही सब्सक्राइब अब इस सब्सक्राइब आण इत 2 कवर का संधियर घ्रॉड तैक सब्सक्राइब ज तक इस diligent नेडियर सेก्ड फ्रॉड इंण एकको ने कि अविएरिंग लेटरल उवालीट्रेड औन अनलिमिंट रची क्वर्व में जेश चाहिकर है वो दीलेटेन्ज मै्ट्रिक्स से कवर रता है और इसका जो मैं अक्सिस है उसमें दो परकार की शकाई पाती है एक तो ति लिमीटेड है शिमित परकार मैं आप्राइट होता है तू परस एक पात तो सवस्टेट कर मिलब सबस्टेटम से अठेज किसे अधारी सरपेस से अधारी सरपेस हमцион friendships हम म से बताएं कि कोbereकि कोई दूसरा हो सकता है जो की एक्वैटिक कि प्लांट है जो कि पॉंस और लेक्ष्में पाजाता गसके उपर जो है यह दूसरे प्लांश के है ज collecting है即 результат का शीओ क कि और कि गष्एक में meant अज्मक्रिशण सित का शीकाओं से यह तो सुछ में सिर्ओं से लिए म altura अगर्डाइए और मुनघा conversion उती है उससे यह दूसरे प्लंड के आधारी पर ये अटेज रहता है तो इस प्रकार इसमें राइजोर्स पाजाते हैं मल्टिसल्यूलर्स जैसे यह अटेज रहता है इट इस मौर और लेस और यूनिफॉर्म ब्रेथ एक्सप्ट दी बेस एंड एपेक्स वेर इट इस एटिनुटेड यह यह कम यह ज्यादा जो यूनिफॉर्म ब्रेथ मलस लड़ाई में होता है एक्सप्ट बेस और एपेक्स को छोड़ करके वहां पर यह पॉइंटेड होता है दमें एक्सिस इसका जो में एक्सिस है वह दो परकार की सेल्स का बनाता है जो में एक्सिस होता है वह दो परकार की से की एक होती है शोल नोडल सेल और एक होती है लों इंटरोडल सेल डायग्राम इतक दिखा नौडल और लोग इंटरोड़ोडार दिखा देते हैं यह देखिए इस डाइग्रम देखिए यहां पर देखिए यह नोडल सेल लिखी हुई है यह नोडल सेल है नोडल सेल जो है वो शोट है छोटी है और इसके उपर है इंटर नोडल सेल तो नोडल सेल और इंटर नोडल सेल दोनों अल्टरनेट रूप से पाइदाती है तो यह nodal हो गई यह inter nodal होगी दोनों alternate है दो इंटर नोडल सेल्स आर इलोंगेट वो लंबी होती है और एंड सिलिंड्रिकल और वो बैलनाकार होती है बट सम्टाइम्स बेरल शेव्ड कभी कभी वो बेरल शेव्ड होती है दे आर युजवली टू और थ्री टाइम्स एज लोंगेट नोडल सेल्स यह कभी कभी जो है दो गुना तीन गुना लंबी होती है नोडल सेल्स से दे लेटर आर शोट दिसकोडल एंड बैलल शेव्ड नोड़ल उल्स होती है वह छोटी होती है डिस्कोडल होती है बेरल शेल होती है these 2 types of cells are joined दोन टाइप की cells है joined होती है end to end regularly नीमित रुप से alternating अल्टरनेयस रुप से पाज़ा थिए नोडल फिर इंटर नोडल फिर इंटर नोडल फिर इंटर नोडल कि सम्टाम्स आप्स देर में बिर्टान सेल इनले और सेल्स कभी इक ज्छसे जादा भी हुती है। कि नोडिल शेल्स के बीच में इंडिनोडल सेल्स बीच में डार स्टेर्व लेटरल विचर टू तू थैपस अकिली नोडल सेल्स वह दो परकार के लेटरल ब्मच्छ से वह निकलती है बहन होती रेध़ें और ब्रांच कौन-कौन करता हैं branches of unlimited growth और दूसरी है short branches और branches of limited growth यह दोनों branches जो है nodal cells ही arise होती है तो the long branches arise at intervals from the nodal cells their number varies from 1 to 4 percent इनका जो number है वो varies करता है अलग-अलग होता है किसी में एक होता है किसी में 4 percent they repeat the structure of the manixes और यह इसका जो structure में एक्सिस के समाहन होता है short branches और branches of limited the short branches normally arise in worlds of four or in opposite pair या तो यह चक्र में या चक्र four four के चक्र में या opposite एक उदर एक उदर जैसे ट्रेपर नेल्डियों इंडिका में from the median and any part of the nodal cell and are set at right angles to the manixes right angle में एक दूसरे के सम्कौने पर रहए होता है're Look they are of limited growth all of unlimited growth or all of unlimited growth Smith reported that Rapperneldiopsis alpinis the basal cell of the short branches are cuneated and die or trichotomously hold at the apex the cells born by these basal cells may also be hold dichotomously at their spices and at their spices spider apexes and this may continue for three or four cells formed in succession the ultimate branches of the short letter which is the short letter which is untimed branch is tapered towards the apex which is long colorless hair-like process consisting of one or more greatly elongated cells in which the coloroplast has totally disappeared or disorganized which is the short letter which is the short letter which is the short pattern which सेलइ की बात करें कि इसेल्स का स्थिक्षर के थर छंग है तो यूनिक्ट और उसमें पराइटल the cell the cells in the branches have also parietal reticulate chloroplast with one or sometimes two parinates smith and kyleward 1920 reported that in draper naldeopsis alpinis the single parietal cylindrical chloroplast in the cells of the main axis and long branches is reticulate and form equatorial girdle in the short lateral is laminate and parietal short lateral main chloroplast hota hava laminate hota parietal hota hain draper naldeopsis indica mein short lateral are seen to loss chlorophyll short lateral ke under chlorophyll loss hoda hain they become modified into rhizoid modified rhizoid like branches this tendence is very well marked at places where the lateral of unlimited growth arise the rhizodal threads sometimes twine twine mazlub 4th rep zakar daata hain around the the main axis in huge masses forming a sort of cortical investment counselling sa se means that the left of the vertical to the top of the vertical dish as what the could cause and this is how you are trading diagram in figure 10.8 part of the big capital V10.8 part of the big area like the end of the big area trying to break a bit to the point of the budget and this is how the midge for the long term of the big majority is going to the end of the year is the short lateral to the end of the branches is going to the whole caleb it up a lot of पूरा मेन इकसिस से चुपा लेती है तो यह देखिए पूरा मेन इकसिस से चुप गया और यह इसे कहता है को प्रकार से यह मेन एकसिस जो है जो पूरा जो एक पर दो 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 कि अंदर आज हमने इसकी टेक्सोनोमिक पोजिशन और इसका थेलस का अकरेंस थेलस का स्ट्रक्चर थेलस बताया कि यह बहुत ही अडवांस प्रकार का हेट्रोटाइकस थेलस है हेट्रोटाइकस में दो प्रकार की इसमें इसमें दो प्रकार की ब्रांचेस निकलती है लिमिटेड और अनिमिटेड और दोन प्रकार की ब्रांचेस जो है वह एक इसमें इसमें दो प्रकार की सेल पाजाती है नोडल सेल और इंटर नोडल सेल राइज होती है जो सबस्टेटम है उस सबस्टेटम पर यह होता दिखात दिखात, यह छोटी नोडर से लाट डॉल प्रांचा इस ईंदिखा, इसमें दिखा गया है कि किस तरह से प्रिकल में कमरा है यह इसका दो परकार की जो ब्रांचे से और यह सेल का स्टेक्टर अगली बार हम रिप्रोडक्शन के बारे में स्टेडी करेंगे रिप्रोडक्शन भी बहुत कॉंप्लेस होता है इसमें और सेक्सवल और अल्टरनेशन अप जेनरेशन भी पाजाता है जो कि आईसो मॉर्पी थेंक यू रिप्रोडक्शन जो है इसमें भी जो है इसमें बताया के दो परकार के इसमें जनरेशन पाजाती है यह प्लेड रॉट अब यह तो है है प्लेड प्लेड होता है वह गेमीड व प्रांट व फिटी के लाता है अब डिपेड प्रॉट कर लगता है तो यह अगले बार हम study करेंगे thank you